Redmi Note 5 Pro के लिए Funtouch OS 11.1 का Global बिल्ड आया हुआ है, Global Port Rom है ये, और ये पोर्ट किया गया है वीवो के iQOO Z3 से। और इसके अंदर हमें जो है पूरी तरीके से इंग्लिश में देखने को मिलेगा क्योंकि ये Global वाले डिवाइस से पोर्ट किया गया है। तो अब इसके अंदर हमें बग्स भी काफ़ी देखने को मिल जाते हैं क्योंकि जैसे कि इस तरीके से अदर डिवाइस जैसे कि पोर्ट होके आता है इस तरीके से अलग ओएस, तो यहाँ पे ज़रूर थोड़े से दिक्कत होती है, बग्स देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पे भी मिलेगा। अब कितने बग्स हैं, कौन-कौन से बग्स, उन सभी के बारे में बताऊंगा और वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। उसके बाद इंस्टॉल करने का सोचिएगा, इंस्टॉलेशन भी उसे बता दूंगा, बाकी मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा सारी चीज़ें, इंस्टॉल करना या नहीं करना जो भी है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अबाउट फ़ोन के अंदर जैसे कि यहाँ पे Funtouch OS मिल जाता है, डिवाइस नेम मिक्स 2S लिखा हुआ था, हालांकि इसे रीनेम आप करना चाहो तो कर सकते हो। एंड गीगाहर्ट्ज़ अगर आप देखोगे प्रोसेसर तो यहाँ पे नल दिखा रहा है, तो ये आपका 1.81 है, यहाँ पे 80 है जो कि हमारा नॉर्मल होता है। एंड्रॉयड वर्जन 11 के साथ आता है। और जो यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन इसके अंदर चल के दिखाऊँ तो Funtouch OS का ये 11.1 Global मिलता है और बिल्ड नंबर पे यहाँ पे मेंटेनर का नेम दिया गया है। बाकी आपका जो कर्नल है इसके अंदर मिस्टिक का ES कर्नल मिलता है 8.9 है और सिक्योरिटी पैच 1 अक्टूबर 2021 की देखने को यहाँ पे मिल जाती है। और इसके अंदर आपको साइड में जो भी होम मिल जाएगा, जैसे कि MIUI में ऐप बोल्ट होता है उसी तरीके से ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि अच्छे से काम कर रहा है। यहाँ पे ये कुछ सेटिंग्स मिल जाती है, शॉर्टकट्स हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। एंड इसका जो स्टेटस बार है आपको ऊपर से ही ड्रैग करना पड़ेगा इस तरीके से यहाँ पे। और स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें इसके जो कि स्लाइडर की, यानी कि ब्राइटनेस स्लाइडर, ये पूरी तरीके से डेड है, ये फुल ब्राइटनेस पे ही रहता है अपने हिसाब से, जैसा इसका जो ऑटोमेटिक जो ब्राइटनेस है वही पे रहेगा, आप इसे एडजस्ट नहीं कर सकते। एंड यहाँ पे टॉर्च काम कर रहा है, wifi plus hotspot same time पे काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पे जो मेन एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है ब्लूटूथ को लेकर के, ब्लूटूथ बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है, इसका फुल्ली डेड है, ये आपका बिल्कुल भी काम नहीं करने वाला। तो ब्लूटूथ डिवाइस जो भी कनेक्ट करना चाहो यहाँ पे बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं कर पाओगे क्योंकि ब्लूटूथ ही इसका ऑन नहीं होता है। तो ये एक प्रॉब्लम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, आगे और भी बताऊंगा, आप वीडियो देखते देखते डिसाइड कर सकोगे कि आपको यूज़ करना है कि नहीं। यहाँ पे आपका शॉर्टकट मिल जाता है जो भी होम का, तो वहाँ से भी आप चाहो तो क्लिक करके आ सकते हो इसके अंदर में। और फिर यहाँ पे और भी टॉगल्स है जो कि कुछ काम करे, डार्क थीम बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है इसके अंदर में, आई प्रोटेक्शन वो काम नहीं करता है। और यहाँ पे भी आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये सब मिल जाएगा, इसके बारे में हम दिखाएंगे। फिलहाल एडिट में जाते हो तो यहाँ पे आपको कुछ और भी यहाँ पे टॉगल्स देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारे टॉगल्स हैं जो कि इसके अंदर मिलते हैं। थ्री डॉट पे रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा। और यहाँ पे जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग एक बार स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ कि इसकी परफॉर्मेंस हमें कैसी मिलती है इसके अंदर में। और साइड में आपको जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखा दूंगा, हालांकि क्वालिटी यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यानी कि साउंड के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी कैसी रखनी है आपको वो भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर पाओगे। तो एक बार स्टार्ट करके आपको दिखा दूँ, आप साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो किस तरीके से ये काम कर रहा है यहाँ पे।
तो लैगिंग इसके अंदर मिलती है, काफ़ी लैगिंग के साथ है, स्मूथ बिल्कुल भी नहीं है। और अगर हम यहाँ पे वॉल्यूम पैनल देखें तो वॉल्यूम पैनल आपका एक्सपेंड हो जाता है, इस कुछ इस तरीके से एक्सपेंड होगा, काफ़ी सारे स्लाइडर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको जो है कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। वहीं पावर मेन्यू के लिए थोड़ी देर तक होल्ड करके रखना पड़ेगा, उसके बाद पावर मेन्यू कुछ इस तरीके से आता है जिसमें एडवांस रिस्टार्ट यहाँ पे नहीं मिलता, पावर ऑफ और रिस्टार्ट का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। और अगर हम यहाँ पे चले ऐप ओपनिंग के अंदर तो ऐप ओपनिंग में फुल एनिमेशन के साथ मिलता है, आप देख सकते हो यहाँ पे। हालांकि थोड़ा बहुत आपको डिले यहाँ पे ज़रूर मिल जाता है, लेकिन फुल एनिमेशन के साथ मिलता है। और यूआई की यहाँ पे बात करें तो हल्के फुल्के लैग्स मिल जाते हैं। और रिसेंट के अंदर देखोगे तो रिसेंट के अंदर आपको एक छोटा सा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। इस पर क्लिक करना है यहाँ पे और क्लिक करते ही लॉकडाउन ऐप इन्फो आ रहा है। हालांकि जिन पे सपोर्टेड रहेगा फ्री फॉर्म और स्प्लिट स्क्रीन उन पे देखने को मिलेगा, जैसा कि यहाँ पे प्ले स्टोर पे देखने को मिल रहा है। और स्प्लिट स्क्रीन बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रही है, लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत भी है, स्प्लिट स्क्रीन तो आपका अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन जो इसके अंदर फ्री फॉर्म दिया गया है, हालांकि ये जो है काम नहीं करा। फ्री फॉर्म करोगे तो भी जो है स्प्लिट स्क्रीन पे ही ये डायरेक्ट जा रहा है। तो एक प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिली है कि फ्री फॉर्म जो है इसके अंदर काम नहीं कर रहा है। तो इसे वैसे तो कोई दिक्कत नहीं, स्प्लिट स्क्रीन लेकिन काम कर, स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो। यहाँ पे ऐप इन्फो ये सब भी मिल जाएगा। और इस तरीके से आप जो है यहाँ पे डाउन करोगे तो डायरेक्ट आ जाओगे ऐप पे, स्वाइप अप करोगे तो क्लियर हो जाएगा और नीचे क्लियर ऑल मिल जाता है। कॉल की बात करें तो कॉल के अंदर में वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल का जैसे कि बग रहेगा और ब्लूटूथ तो काम ही नहीं कर रहा था, ब्लूटूथ के अंदर कुछ भी यूज़ नहीं कर सकते। और इसके अंदर प्रॉक्सिमिटी सेंसर उसका भी बग देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हो। एंड वाईफाई कॉलिंग को लेकर के काफ़ी लोगों का सवाल है तो, तो फिलहाल काम नहीं करने वाला, किसी भी नहीं काम करता, यहाँ पे नहीं काम करेगा। और कैमरा इसके अंदर कोई भी डिफ़ॉल्ट कैमरा नहीं मिलता, ये जीके मैं खुद से इंस्टॉल किया हूँ, मैनुअली इंस्टॉल किया हूँ, कोई भी डिफ़ॉल्ट कैमरा इसके अंदर नहीं मिलता है। और हालांकि जीकेम अच्छे से काम कर रहा है, यूज़ कर सकते हो। और मैं यहाँ पे जो है इन सभी एप्लीकेशन के बारे में भी बात करूँगा। फिलहाल हम यहाँ पे जो है स्क्रीन पे होल्ड जब करते हैं तो आपको दिखा दूँ किस तरीके से आता है। कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। जब भी आप स्क्रीन पे होल्ड करते हो तो इस तरीके से पॉपअप मिलेगा ऐप पे भी। तो हम यहाँ पे सबसे पहले चलते हैं इसके विजेट्स की तरफ। तो विजेट्स आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है यहाँ पे इंटरफेस इसका। वहीं वॉलपेपर की तरफ चलते हैं तो वॉलपेपर भी इसके अंदर काफ़ी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे कुछ इस तरीके से एक यहाँ पे लाइव वॉलपेपर भी दिया गया, हालांकि यूज़ मत करना, लैग देखने को मिलेगा। तो एक यहाँ पे जो है मून लाइट ये मिल जाएगा वॉलपेपर लाइव। और यहीं पे जो है आपका होम सेटिंग्स मिल जाता है, जो कि नॉर्मल ही देखने को मिलता है, ज़्यादा कुछ ऐसा एक्स्ट्रा नहीं मिलता एडवांस। एंड अगर हम यहाँ पे चलते हैं इसके ऐप की तरफ तो एल्बम नाम से आपको इसकी गैलरी देखने को मिल जाएगी, जो कि एल्बम नाम से मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस इसका गैलरी का देखने को मिल जाता है यहाँ पे Funtouch OS के अंदर में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से गैलरी ओपन होती है, थोड़ा सा पॉपअप के साथ ऐप जो आपका फोटो है ओपन होगा, स्वाइप अप करने पे कुछ इस तरीके हो जाता है। एडिट आपको मिल जाएगा इसके अंदर में और एडिट आपका बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत इनमें फ़िलहाल नहीं आती है। तो आप इसका यूज़ कर पाओगे। गैलरी आपकी काम कर रही है, लाइट इफेक्ट ये सब जो है आपको मिल जाएगा गैलरी के एडिट के अंदर में। कुल मिला के अगर हम बात करें तो गैलरी आपके अच्छे से काम करे, गैलरी का यूज़ कर पाओगे। गैलरी की यूआई भी है वैसे आपको अच्छी ही मिल जाती है, गैलरी में ऐसी कोई दिक्कत नहीं मिलती है। और यहाँ पे सर्च दिया गया है, फोटो एल्बम हो गया, ये सब मिल जाएगा और ये कुछ सेटिंग्स भी यहीं पर मिल जाती है। और अब हम यहाँ पे चलते हैं इसके क्लॉक की तरफ, तो क्लॉक आपको मिल जाएगा यहीं पे, जो जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके से रहने वाला है।
और यहीं पे जो है नीचे आपको मिल जाता है ईजी शेयर का भी ऑप्शन मिल जाएगा। फाइल मैनेजर अगर आप देखोगे तो अपना MIUI टाइप से ही देखने को मिल जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा उसी तरीके से जो देखने को मिल जाता है, पर यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी है दिया गया है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं फिलहाल इसके गेम सेंटर में, तो यहाँ पे गेम ऐप स्टोर एक तरीके से मान सकते हो यहाँ पे, तो ये मिल जाएगा। इसके अंदर से जो है आप डाउनलोड करना चाहो तो कर सकते हो, जो कि इंग्लिश में ही है। और यहाँ पे अगर हम बात करें इसके आई मैनेजर के बारे में, तो आई मैनेजर मिल जाता है यहाँ पे, जैसे कि अपना सिक्योरिटी है उसी तरीके से यहाँ पे आई मैनेजर देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर स्कैन है, 43 ऐप्स दिखा रहा है इंस्टॉल, जो कि इसके अंदर ऐप सिस्टम ऐप के थ्रू सिस्टम ऐप भी दिखा रहा है। और साइड में यूटिलिटीज़ टूल्स भी मिल जाता है, जिसके अंदर आपका फिलहाल ऐप प्रोटेक्शन तो काम नहीं करेगा इसके अंदर, लेकिन ऐप क्लोनर जो है ये भी फिलहाल काम नहीं कर रहा है। इसके अंदर भी देखोगे तो पूरी तरीके से खाली है, सपोर्टेड एप्लीकेशन कोई है ही नहीं। और यहाँ पे और बाकी ऑप्शन भी आपके मिल जाते हैं, जिनके बारे में हम कुछ चीज़ों के बारे में आगे बात करेंगे, जैसे गेम के बारे में। तो यहाँ पे फिलहाल आपका जो म्यूज़िक ऐप है कुछ इस तरीके से मिल जाएगा, और इसके अंदर में आपका जो थीम्स है थीम्स मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा, सभी इंग्लिश में मिलते हैं, कोई भी चाइनीज़ में नहीं मिलता है, सभी इंग्लिश में मिल जाएंगे। और यहाँ पे अब हम बात करें ओके गूगल की, तो ओके गूगल का बग है, ओके गूगल काम नहीं करता, इसका बग रहने वाला है, लेकिन विजेट्स इस तरीके से आप चाहो तो इस तरीके से भी ऐड कर सकते हो। और प्ले स्टोर भी इसके अंदर सर्टिफाइड नहीं आता, तो ये खुद से आपको करना पड़ेगा। तो अगर आपको करना नहीं आता तो उसकी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, लेटेस्ट की भी, तो आप आराम से कर लेना। लेटेस्ट बिल्ड का भी मिल जाएगा, लेटेस्ट मैजिक का भी और ओल्ड का भी। और सेटिंग में नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर जाते हैं तो wifi plus hotspot same time पे काम कर रहा है। वहीं ब्लूटूथ के अंदर ब्लूटूथ का प्रॉब्लम है। और यहाँ पे अगर हम बात करें स्मार्ट मिररिंग की, जिसके अंदर कास्ट भी आपको मिलता है, यहाँ पे ऊपर में मिल जाता है जैसे कि ये, तो इसके अंदर आपका कास्ट का बग रहेगा, कास्ट काम नहीं करता है, तो ये रहेगा। बाकी ब्लूटूथ का प्रॉब्लम तो आपको दिखाई दिया, वो प्रॉब्लम है ही। एंड डिस्प्ले के अंदर जैसे कि ब्राइटनेस का प्रॉब्लम है, ऑटोमेटिक जो सेट है वही रहेगा, आप उसे एडजस्ट नहीं कर सकते। आई प्रोटेक्शन का बग है, डार्क थीम उसे काम कर रहा है, डार्क थीम में कोई दिक्कत नहीं है, सनसेट टू सनराइज सेट कर सकते हो, ये काम कर रहा है आपका। लेकिन आई प्रोटेक्शन ये इसका बग देखने को मिल जाता है, यानी कि रीडिंग मोड एक तरीके से ये काम नहीं कर रहा है। एंड स्क्रीन टाइम आउट मिल जाएगा। रोटेशन इसका भी बग मिलने वाला है, रोटेशन भी काम नहीं कर रहा है, तो एक बार इसको भी दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पे। हालांकि आपका गेम के अंदर जायरो वायरो अगर आप यूज़ करते हो काम कर रहा है, लेकिन ये रोटेशन जो है वो काम नहीं कर रहा है। रोटेशन का मेन बग मिल जाता है यहाँ पे। स्क्रीन कलर्स ये भी काम नहीं करने वाला है, इसका भी बग देखने को मिल जाएगा। और नीचे फॉन्ट स्टाइल देखने को मिल जाता है, एक यहाँ पे दिया गया क्लासिक फॉन्ट्स। और फिर नीचे अगर हम देखें स्टेटस बार, जिसमें आप यहाँ पे इंटरनेट स्पीड इनेबल कर सकते हो, बैटरी परसेंटेज और रिफ्रेश रेट हमारे किसी काम का नहीं है, ये बिल्कुल भी काम का नहीं हमारे। फुल स्क्रीन डिस्प्ले ऐप मिल जाता है जिसमें एक ही सपोर्टेड है सिर्फ। और लॉक स्क्रीन अगर जाते हो लॉक स्क्रीन वॉलपेपर में, तो यहाँ पे थीम देखने को मिल जाएगा, डाउनलोड कर सकते हो स्टोर से भी, जो कि आपका पूरा इंग्लिश वाला ही स्टोर मिल जाता है, ग्लोबल है तो जैसे कि ग्लोबल वाला है तो आपको यहाँ पे इंग्लिश में ही देखने को मिलेगा। और यहीं पे नीचे आपको वॉलपेपर भी देखने को मिल जाता है, जो कि ऑलरेडी आपको वॉलपेपर दिखा चुका हूँ। लॉक स्क्रीन सेटिंग्स मिल जाएगी नॉर्मल आपको यहाँ पे।
और इसी के जस्ट नीचे होम स्क्रीन सेटिंग में मिलती है, ये भी आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे मिल जाती है लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर के अंदर में। और डायनेमिक इफेक्ट्स में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे अनलॉक एंटर होम, जबकि अनलॉक करते टाइम जब एंटर होते हो होम स्क्रीन पे डायरेक्ट उस टाइम का जो एनिमेशन है कुछ इस तरीके से आप चाहो तो कर सकते हो या फिर ऑफ भी कर सकते हो। उसी तरीके से चार्जिंग एनिमेशन भी यहाँ पे काफ़ी सारे आपको मिल जाते हैं। तो अलग अलग आप अगर आप चाहो तो यहाँ पे चेंज कर सकते हो, काफ़ी सारे स्टाइल्स आप देख सकते हो, इतने मिल जाते हैं। अगर आप चाहो तो चार्जिंग एनिमेशन को ऑफ भी कर सकते हो। तो ये सारे स्टाइल्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे चार्जिंग के, जो कि काम कर रहे हैं। साउंड के अंदर आपको वही नॉर्मल सेटिंग्स मिलेगी जैसे कि सभी में मिलती है, नॉर्मली सेटिंग पूरी है, आप देख सकते हो। यहाँ पे अदर साउंड एंड वाइब्रेशन ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। और अब चलते हैं ऐप्स एंड नोटिफिकेशन के अंदर। तो यहाँ पे भी हालांकि नॉर्मली नोटिफिकेशन से रिलेटेड हो गया, ऐप क्लोन यहाँ पे भी देखने को मिलता है जो कि फिलहाल काम नहीं करता, डिफॉल्ट ऐप्स ये सब जो है मिल जाएगा। एंड सिस्टम अपडेटर क्रश कर जाता है, ये वैसे भी हमारे काम का नहीं था, तो ये क्रश करे या चलता रहता तो भी हमारे काम का नहीं था अपडेटर। और यहाँ पे बैटरी का दिया गया है, यहाँ पे बैटरी के ऊपर आपको जो है सबसे पहले तो थ्री डॉट के अंदर आपको बैटरी यूजेस देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, तो सारी चीज़ें आप यहाँ से चेक कर सकते हो। बैटरी सेवर मिल जाएगा और बैटरी परसेंटेज आप यहाँ से भी इनेबल डिसेबल कर सकते हो, यहाँ पे दिया गया है। वहीं बैटरी बैकअप के फिलहाल आपको इसके अंदर उतनी अच्छी भी नहीं मिलती, ठीक ठाक मिल जाएगी बैटरी बैकअप। तो यहाँ पे बैटरी बैकअप आपको उतनी अच्छी नहीं मिलने वाली है। यहाँ पे अगर टू आवर जैसे कि इसका ब्राइटनेस जितना है उसके हिसाब से प्ले करूँगा तो वही सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री के करीब मिल जाएगी। और यहाँ पे रैम जो कि रैम एंड स्टोरेज स्पेस मिल जाएगा। वही सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट मिल जाता है और स्क्रीन पे आप जो है स्क्रीन लॉक पे पैटर्न पासवर्ड ये सब लगा सकते हो। और फिंगरप्रिंट दिया गया, फेस अनलॉक नहीं मिलता, नॉर्मल सेटिंग्स आपको मिल जाएगी इसके अंदर। लेकिन जो इसका फिंगरप्रिंट का रिस्पॉन्स है वो आपको ज़रूर काफ़ी फास्ट देखने को मिल जाएगा, आप देख सकते हो। पलटने का भी यहाँ पर मौका नहीं मिलता और अनलॉक हो जाता, तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसका रिस्पॉन्स फिंगरप्रिंट का काफ़ी तगड़ा वाला मिल जाएगा। वैसे रोम ये नॉट इनक्रिप्टेड है जैसे कि आप देख सकते हो। और अब हम यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे प्राइवेसी लोकेशन, इनमें ऐसा कोई दिक्कत तो फिलहाल नहीं मिलता, ये सब काम करे अच्छी तरीके से। और जो भी होम का यहाँ पे भी सेटिंग्स आपको मिल जाएगा, तो यहाँ से भी आप एडजस्ट कर सकते हो। अल्ट्रा गेमिंग मोड, ये बिल्कुल भी अल्ट्रा गेम मोड जो दिया गया बिल्कुल भी काम नहीं करता। साइड से भी स्लाइड करके देखा बट ये काम नहीं कर रहा था, इसका प्रॉब्लम देखने को मिला है। गेम के अंदर भी जाके चेक किया था बट इसकी सेटिंग देखोगे तो काफ़ी सारी मिल जाती है, लेकिन ये काम गेम के अंदर बिल्कुल भी नहीं कर रहा है। और यहाँ पे शॉर्टकट एंड एसेबिलिटी मिल जाएगी, जिसमें एस कैप्चर मिल जाएगा, यानी कि स्क्रीनशॉट के लिए यहाँ पे दिया गया अलग अलग टाइप से आप सेटिंग्स कर सकते हो। इसका लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी मिल जाता है, जिसका यूज़ आप अच्छे से यहाँ से कर सकते हो। पिक्चर क्वालिटी ये सब एडजस्ट कर पाओगे इसके अंदर। और नीचे में स्मार्ट स्प्लिट भी मिल जाता है, स्प्लिट्स के लिए भी दिया गया है यहाँ पे, आप अगर यूज़ करना चाहो फिंगर जेस्चर के थ्रू। एंड यहाँ पे आपको स्मार्ट मोशन मिल जाएगा जो कि बिल्कुल भी काम का नहीं हमारे। और यहीं पे पावर मेन्यू भी दिया गया है और इजी टच मिल जाता है, जो कि एक आपका क्विक बॉल समझ सकते हो, जैसे कि MIUI पे मिलता है उस तरीके से आपको यहाँ पे इजी टच देखने को मिल जाएगा।
और फिर नीचे फ्लैश लाइट नोटिफिकेशन दिया गया जो कि काम नहीं करेगा वैसे तो। बाकी शेड्यूल्स टास्क मिल जाएगा, वन हंड्रेड मोड दिया गया यहाँ पे, एसिबिलिटी मिल जाती है। और डिजिटल वेलबींग इसके अंदर देखने को मिल जाता है जो कि अच्छे से काम कर रहा है, यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। अकाउंट दिया गया और फिर सिस्टम मिल जाएगा जिसमें यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन है, जिसमें आप थ्री बटन नेविगेशन या फिर जेस्चर यूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैं जेस्चर यूज़ कर रहा हूँ, बटन अगर आप यूज़ करते हो तो यहाँ पे बटन भी वैसे अच्छे से काम कर रहा है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है, बटन का कोई भी बग ऐसा कुछ नहीं मिलता। और यहाँ से आप देख सकते हो चेंज भी कर सकते हो आइकन, तो ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। हाइड कर सकते हो बॉटम बार को भी अगर आप जेस्चर यूज़ कर चाहो तो, तो यहाँ पे आप जो है ट्यूटोरियल्स भी देख सकते हो। बाकी तो फिर नॉर्मल यहाँ पे मिलता है। लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो लैंग्वेज भी आपको यहाँ पे काफ़ी सारी देखने को ऐसे मिल जाती है। अब ग्लोबल है तो ग्लोबल के अंदर लैंग्वेज काफ़ी मिलती है, जिसमें से आप देख सकते हो यहाँ पे ये लैंग्वेज देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। ऑल लैंग्वेज यहाँ पे दिया गया है, तो लैंग्वेज आपको यहाँ पे ऑल ग्लोबल लैंग्वेज जैसे कि मिल जाती है इसके अंदर में। तो फिलहाल लैंग्वेज को तो ऐसी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। रीजन यहाँ पे अफगानिस्तान सेलेक्ट है, तो फिलहाल हम यहाँ पे जो है अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेते हैं। आप सेलेक्ट कर लेना तो रीजन जो है चेंज यानी कि आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बैकअप डाटा रिस्टोर ये सब मिल जाएगा। मल्टीपल यूज़र फ़ोन क्लोन बनाने के लिए यहाँ पे दिया गया है एक तरीके से सेकंड स्पेस, जैसे कि MIUI में डेवलपर ऑप्शन, सेकंड स्पेस वाला जो इसका है फ़ोन क्लोन, हालांकि यूज़ नहीं किया मैं उसका। और ये सारी चीज़ें मिलती है। वहीं डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड आपको इसके अंदर गूगल वाला देखने को मिल जाएगा, ग्लोबल है तो यहाँ पे गूगल का कीबोर्ड है। एंटूटू स्कोर one lakh forty nine thousand nine hundred forty six मिला है। वहीं सी पी यू थ्रोटलेट की बात करें तो 92% देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। और गीकबेंच स्कोर देखोगे तो सिंगल में 269 है और मल्टी के अंदर में 1268 देखने को मिला है। इंस्टॉलेशन की बात करें तो सबसे पहले आपको अपने वही सिक्योरिटी पे जाना है, जो भी रोम यूज़ करें उसके सिक्योरिटी के अंदर जाना है। और सिक्योरिटी के अंदर जाके जस्ट नीचे आप देखना आपका जो है इंक्रिप्टेड है या नहीं है। जैसे कि एस पी रोम यूज़ करें तो इस तरीके से देख चेक कर लेना है। और अगर आप MIUI यूज़ कर रहे हो तो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर प्राइवेसी का ऑप्शन होता है, उसके अंदर आप जाओगे तो पता चल जाएगा कि आप इंक्रिप्टेड हो या नॉट इंक्रिप्टेड हो। तो ये चीज़ चेक कर लेना। उसके बाद आपको जो है अपना जो भी फ़ोन रोम यूज़ करो उसके अंदर से अकाउंट हो सके तो रिमूव कर लेना, ताकि सेटअप करते टाइम ना मांगे बस। वैसे आप इसके अंदर सेटअप स्किप भी कर सकते हो, जिसके बारे में मैं आगे इंस्टॉलेशन में करके आपको दिखा भी दूंगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे इसका जो लिंक है ये आपको दोनों डाउनलोड कर लेना है। एक तो रोम हो गया नॉर्मल एंड दूसरा नो सेटअप दिया गया विजार्ड, जिसको आप जिससे जो है आप सेटअप को स्किप कर सकते हो। रोम फ्लैश होने के बाद जो सेटअप करना पड़ता है वो स्किप हो जाएगा। तो ये कर लेना, दोनों की लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। उसके बाद आपको अपने फ़ोन को सिंपली ऑफ करना है, वॉल्यूम अप एंड पावर को प्रेस करके थोड़ी देर रखना है। जैसे ही लोगो आएगा फ़ोन का छोड़ देना, आप अपनी रिकवरी पे बूट कर जाओगे, जो भी रिकवरी आप यूज़ कर रहे हो। एंड रिकवरी पे आने के बाद वाइप पे जाके Dalvik cache system vendor data इन पांचों को सेलेक्ट करके सिंपली वाइप कर देना इस तरीके से। और वाइप करने के बाद आपको यहाँ पे जो है सिंपली सबसे पहले जो है इंस्टॉल पे जा करके अपना जो रोम है उसको आपको इंस्टॉल कर देना है। तो इंस्टॉल पे जाना, फाइल में जाना जहाँ पे रखे हो, रोम को सेलेक्ट करना है और फ्लश कर देना है और थोड़ा सा वेट करना है। और जैसे ही रोम फ्लश हो जाए तो आपको वाइप कैच कर देना है और वाइप कैच यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे कर देना है। और उसके बाद अगर आपको स्किप करना है सेटअप को सेटअप को तो सिंपली जो है जो एक नो विजार्ड दिया गया है, नो SetupWizard, उसको आपको यहाँ पे फ्लश कर देना है रोम फ्लश करने के बाद। और ये फ्लश करने के बाद सिंपली रिबूट वही लोग करें तो यहाँ पे फ्लश हो जाए तो इसको वाइप कैच करना है एंड रिबूट यहाँ पे जैसे कि बताया वही लोग करें जो नॉट इनक्रिप्टेड रोम से आए। नॉट इनक्रिप्टेड वाले यहाँ से रिबूट कर सकते हैं चीज़ करने के बाद, लेकिन जो इनक्रिप्टेड रोम से आ रहे हैं उनको यहाँ से रिबूट नहीं करना है। उनको यहाँ पे फिलहाल ये चीज़ें करने के बाद फिर वापस से वाइप में जाना है एंड फॉर्मेट डाटा के अंदर जाना है और यहाँ से सिंपली यस लिखना पड़ेगा और फॉर्मेट करके उसके बाद ही रिबूट करना है। तो इनक्रिप्टेड वाले फॉर्मेट करके रिबूट करेंगे, नॉट इनक्रिप्टेड वाले फॉर्मेट करने की जरूरत नहीं है। तो मैं यहाँ पे फॉर्मेट नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो है आपका जो बूट एनिमेशन है कुछ इस तरीके से रहने वाला है। आईक्यू 5G देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा बूट एनिमेशन येलो कलर में मिल जाता है यहाँ पे आईक्यू का। तो ये बूट एनिमेशन रहेगा, वही पाँच मिनट के अंदर अंदर आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा और कोई भी सेटअप नहीं मिलता। जैसे कि आप मेरा देख सकते हो, मैं नो SetupWizard वाला जो है फ्लश किया, तो इसलिए सेटअप यहाँ पे Skip हो चुका है, कोई भी सेटअप करने के लिए नहीं आया। तो आप यहाँ पे जो है Skip कर सकते हो, जैसे कि मैं कर दिया। तो इस तरीके से आपको मिल जाएगा। हालांकि इसके अंदर आपका गूगल का ऐप मिल जाता है, जी एप्स इंक्लूडेड है, अलग से फ्लैश करने की जरूरत नहीं है। तो इसके अंदर प्ले स्टोर आपको मिल जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, प्ले स्टोर इसके अंदर मिल जाता है। तो आप इसके अंदर से जो भी एप्लीकेशन करना चाहो डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो। तो ये जो है आपका पूरा इंस्टॉलेशन इसके अंदर रहने वाला है। तो अब हम चलते हैं इसके गेम की तरफ। और गेम की बात करें तो साइड में आप देख सकते हो, स्लाइड कर रहा हूँ, कई कई बार स्लाइड करके देखा पूरे, लेकिन यहाँ पे इसका जो गेम अल्ट्रा गेम मोड था वो काम नहीं करता, जैसे कि आपको बताया। एंड यहाँ पे जो है ग्राफिक स्मूथ पे हाई, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हाई तक मिल जाते। तो मैं यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे खेल रहा हूँ। और परफॉर्मेंस की बात करूँ तो परफॉर्मेंस वैसे आपको इसके अंदर ठीक ठाक ही मिलती है, उतनी ज़्यादा अच्छी भी नहीं मिलने वाली है, परफॉर्मेंस ठीक ठाक है। और जैसे कि बताया था कि इस तरीके से जब भी Port Rom आती है तो इस तरह में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, या फिर काफ़ी सारे पोर्ट्स इसके आएंगे या फिर आगे अगर आते हैं काफ़ी सारे बिल्ड्स, तब जा करके काफ़ी सारी चीज़ें फिक्स होती है धीरे धीरे करके। लेकिन अभी जो है स्टार्टिंग है, तो इसी तरीके से आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। अगर आगे आता है तो ज़रूर मेंटेनर शायद बोले थे कि इसका जो ब्राइटनेस वाला है प्रॉब्लम फिक्स करने के बाद ही लाएंगे, तो आगे देखते हैं क्या कुछ फिक्स होता है। फिलहाल जो है अभी तो यही चीज़ें हमें यहाँ पे मिल जाती है, जिसमें से आप अगर देखोगे तो काफ़ी सारे बग्स अभी फिलहाल मिल जाते हैं। डेली लाइफ के लिए बिल्कुल भी रिकमेंड मैं नहीं करता इसको, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती हैं। तो अगर आप एक्सपीरियंस करना चाहो तो उसके आ सकते हो, थोड़ा बहुत यूज़ करके देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे डेली लाइफ के लिए बिल्कुल भी अच्छी अभी फिलहाल तो नहीं है। तो यही सारी चीज़ें हैं जो कि हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.